आज के वीडियों में बात करेंगे रियल्म 8S 5G जो डिवाइज इस डिवाइज के लिए एक नियू अप्डेट को ओप्शली रॉल आउट करना स्टार्ट कर दी गया है उस अप्डेट का निव वर्जन क्या देखने को मिलता है अप्डेट के साथ में क्या कुछ नए चेंज देखने को मिले हैं साथ साथ आपको आपके डिवाइज में Android 13 और रियल्म 4.0 का अरले एक्सेस कब तक प्रोवाइट किया जाएगा रियल्म क्योर से साथ कुछ शेयर करूंगा वीडियो को स्टार्ट सेंट तक जुरू देखिएगा तो कि दीग इंफॉर्मिशन आपको प C.05 का निव अबडेट अभी तक देखने को नहीं मिला है तो आपको भी थीन 7 डेस का वेट करना है उसके अंदर अंदर ये अबडेट आपको आपके डिवाइज में देखने को मिल जाएगा अब बात करते हैं इस अबडेट के साथ में क्या कुछ चेंजेस देखने को मिले हैं तो सिक्यूरिटी की बात करें तो सितंबर मंच के लेटेस सिक्यूरिटी पेज को प्रोवाइड किया गया है और नेटवर्क सेक्शन में आपको 5G नेटवर्क फंक्शन सपोर्टेट 4GO को सपोर्ट कर देगया है और सिस्टम में बात करें इंप्रूव सिस्टम पहुमे अब यहाँ पर बात करते हैं कि आपके डिवाइस में Android 13 और Realme 4.50 का Early Access Cup तक देखने को मिलेगा कि यहाँ पर मैं आपको बतना चाहूंगा Realme के और सा ओफिशली कन्फर्म कर दीगा है Roadmap के थूँ कि आपका डिवाइस का नेम Quarter 1 2023 में देखने को मिलता है Quarter 1 2023 में आपको 3 मंत देखने को मिलते हैं हर quarter में 3 मंत देखने को मिलते हैं तो quarter 1 में आपको January, February and March देखने को मिलता है इन 3 मन्त में officially रियल में क्यों सा confirm किया जाएगा कि आपके device को किस मन्त में और किस date को रियल में आप 4.50 का early access को provide किया जाएगा तब तक लिए आपके device को latest time में update करके रखना होगा तभी आप अपने device में रियल में 4.50 का early access को apply कर पाओगे त्यार इस चोटीस विडियो में यहीता गड़िस चलिए दो डेकला एक कर दना अधिकर में आपके आपको जोईन हो जना है मिलता अपने आपके लिए बाबाय टिक किया